हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। जहाँ तक है मैंने आपके लिए जो मैक्रो Economics यानी जो समष्टि अर्थशास्त्र की सारी वीडियोस बनाई थी, ठीक है, आपको पसंद आ रही होगी। देखो काफ़ी टाइम बाद मैं एक वीडियो और लेके आ रहा हूँ, ये आपका विदेशी विनिमय से रिलेटेड है, क्योंकि जब मैंने वो वीडियोस बनाई थी तो वहाँ पे जो डायग्राम वाला जो पोर्शन था, जो कर्व का पोर्शन था, वो नहीं आ रहा था उस वक्त, तो मैंने नहीं बनाया था। बाकी जो भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास यानी जो दूसरी बुक है वो तो मैंने कंप्लीट किया है, चाहे वो आ रहा हो या ना आ रहा हो, मैंने कंप्लीट बनाई थी वो, जहां तक मुझे ध्यान है, ठीक है ना। तो इस वाले में ये वाला पोर्शन रह गया था, तो जो पोर्शन उस टाइम पे नहीं आ रहा था वाला पोर्शन मैं बना रहा हूँ विदेशी विनिमय के अंदर, ठीक है ना। तो विदेशी जो जो विनिमय दर वाला जो चैप्टर हमारा फॉरेन फॉरेन एक्सचेंज वाला जो चैप्टर है, उसका जो पोर्शन रह गया, जो डायग्राम्स रह गए, मैं उसको कंप्लीट कर रहा हूँ, ठीक है ना। और अपने फ्रेंड्स को भी आप भेज सकते हो कि ये जो पोर्शन था वो मैंने इस बार करवा दिया है, ठीक है। आपके बोर्ड से पहले मैं चीजें करवा दूंगा जो जो आपको चीज चाहिए, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं विनिमय दर पार्ट नंबर फोर, ठीक है ना। इसमें देखो हमारे पास क्या है, मैं दोबारा बोल दूं, बोर्ड से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेरी, अगर आपके पास मतलब दिक्कत आपको आ रही है कोई पेपर में, कोई क्वेश्चन में, तो आप मुझे इंस्टा पे, मैंने इंस्टा आईडी नीचे लिखी हुई है, याद रखना, इंस्टा आईडी पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो। बहुत सारे बच्चों के मैसेज आते हैं, मैं उनको वहाँ पे रिप्लाई करता हूँ, ठीक है ना। तो आप वहाँ पे कर सकते हो। और हो सके तो फेसबुक, जो तुम्हारा कहना फेसबुक तो नहीं, फेसबुक तो बेकार है यहाँ पे, ठीक है। हाँ, आप यूट्यूब पे ही कमेंट में नीचे लिख सकते हो अगर कुछ चाहिए हो तो, ठीक है ना। जैसे कोई क्वेश्चन का आंसर आपको ना मिल रहा हो इससे रिलेटेड। चलो तो स्टार्ट कर लेते हैं। पहले देखो विदेशी जो हमारे जो विनिमय दर है, ये पार्ट देखने से पहले अपने तीन पार्ट जो है पहले के वो कंप्लीट कर लेना, वो पहले आपको आना चाहिए, ठीक है ना। देखो मैंने लाइन रिपीट किया पहले यहाँ से बिल्कुल, कि विदेशी जो मुद्रा होती है की मांग, यानी विदेशी मुद्रा की मांग तथा विनिमय दर में विपरीत संबंध पाया जाता है। देखो यहाँ पे वर्ड क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है कि जो मांग है और जो दर है उसमें कौन सा संबंध बताया है, विपरीत। विपरीत मतलब होता है ऋणात्मक बोल सकते हो, अप्रत्यक्ष बोल सकते हो, ठीक है ना, बहुत सारे नाम हो सकते हैं। तो उसने बोला विदेशी मुद्रा की मांग तथा विनिमय दर में विपरीत संबंध पाया जाता है, अर्थात जब विनिमय दर बढ़ रहा होता है तो विदेशी मुद्रा की मांग घटती है, और जब विनिमय दर आपका क्या होता है, कम होता है, तो उस टाइम पे विदेशी मुद्रा की मांग क्या है, बढ़ती है। यहाँ कोई दिक्कत नहीं मैं, ठीक है ना। विदेशी मुद्रा की जो पूर्ति होती तथा विनिमय दर में, अब यहाँ पे तो पहले मैं मांग थी, अब यहाँ पे पूर्ति है। पूर्ति तथा विनिमय दर में धनात्मक, जिसको हम प्रत्यक्ष बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ये अप्रत्यक्ष था, ये प्रत्यक्ष है, ये उल्टा था, ये सीधा संबंध है, है ना। तो धनात्मक यानी पॉजिटिव संबंध पाया जाता है, अर्थात जब विनिमय दर बढ़ता है तो विदेशी मुद्रा की पूर्ति भी बढ़ती है, और विनिमय दर घटता है तो विदेशी मुद्रा की पूर्ति भी घटती है। ये मैंने आपको उन वीडियोस में भी बता दिया था, यहां तक कंप्लीट है। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है संतुलित विनिमय दर। संतुलित विनिमय दर या विनिमय की संतुलन दर किसे कहते हैं।
Equilibrium rate of exchange, ठीक है ना, संतुलित विनिमय दर को क्या कहते हैं, Equilibrium Exchange Rate बोलते हैं, Equilibrium Exchange Rate. अब यहाँ पे देखो इसका मतलब क्या होता है, सुनो, विनिमय की संतुलन दर वह दर है जिस दर पर करेंसी की मांग तथा पूर्ति, जहां पे करेंसी की जो मांग है और पूर्ति है दोनों ही बराबर हो जाती है। इसका मतलब क्या कह रहा है, जो डिमांड है और जो सप्लाई है आपस में बराबर हो जाएंगे ना, वहां पे संतुलन की दर स्थापित हो जाती है। अर्थात विदेशी विनिमय की मांग बराबर हो जाएगी विदेशी विनिमय की पूर्ति। यहां तक समझ में आ गया, नोट डाउन करिए यहां तक फटाफट से। तो अब आगे देखिए, आप स्केल का यूज करना, ठीक है ना, आप सबके सब स्केल का यूज करना, ठीक है। बोर्ड पर थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी लाइन आ जाती है क्योंकि, ठीक है ना। तो ये मैंने देखो पहले मैं आपको डिमांड और सप्लाई यानी मांग और पूर्ति का जो ग्राफ बनता है वो बना देता हूं आपके सामने। देन फिर मैं संतुलन दर वाला बनाऊंगा और उसके बाद फिर जो चार मेन है वो आ जाएंगे उसके बाद, ठीक है। क्योंकि मुझे चार मेन सिखाने उससे पहले मैं आपको पहले तीन बेसिक डायग्राम सिखा देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं देखो यहाँ पे मैंने लिखा विनिमय दर लिखा यानी आर, ये लिखा विदेशी करेंसी की मांग, ये क्या है आपका विदेशी करेंसी की मांग है, ऐसी विनिमय दर आर और विदेशी विनिमय की पूर्ति, ठीक है ना। फटाफट से आप भी खींच लीजिए जल्दी से, ठीक है। डिमांड बिल्कुल वैसे बनेगा जैसा आप पहले बनाते थे, ठीक है ना। ये आपका डिमांड कर्व हो गया, आप सीधा ही खींच लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है उससे, ठीक है ना। डिमांड कर्व हो गया। और सप्लाई कर्व आप कैसे बनाते थे, ये आपका सप्लाई कर्व हो गया, ठीक है ना। बुक में थोड़ा सा क्या स्लोप सा बना हुआ उसका कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसे बनाइए, ठीक है ना। डन। अब देखिए ध्यान से कैसे, अगर आप तो देखें इस चीज को, तो पहले मैं कोई सा भी एक जगह पर रेट मान लेता हूं। सपोज करो मैंने ये मिलाया है इस तरह से, इसको मैंने आर मान लिया, क्या मान लिया मैंने, आर मान लिया, और नीचे जो आपका मन करे मैं क्यू मान लेता हूं उसे। यहां तक समझ में आ गया। अब एक काम करके देखो, रेट बढ़ा के देखिए, अगर मैं रेट बढ़ाता हूं यानी आर को आर वन करता हूं तो उससे जो डिमांड है वो क्या हो जाएगी, आपकी पीछे की तरफ आ जाएगी क्यू वन, यानी डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। <coughs> पहले इस पॉइंट पे थे, अब इस पॉइंट पे आ गए, है ना। तो ध्यान से देखिए हो क्या रहा है, देखो रेट बढ़ाने पर डिमांड कम, अगर रेट कम करूंगा तो डिमांड क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। आप चाहे करके देखिए इसको, are to करके देख लेते हैं, इस तरह से यहाँ कट करेगा, ये बढ़ गया, ये क्यू टू कर लेते हैं। तो उसका मतलब क्या हुआ, रेट बढ़ाने पर डिमांड कम हो गई, रेट कम करने पर डिमांड क्या होगी, ज्यादा होगी। ये नॉर्मल कर्व है, याद रखना ये नॉर्मल कर्व है, इक्विलिब्रियम में सब कुछ अलग हो जाता है, ठीक है। ऐसी सप्लाई में भी देख लीजिए, कोई सा भी एक बना देते हैं, आर कर लेते हैं ये, तो ये क्यू हो गया आपका, है ना। अब मान लो मैं रेट बढ़ा के देखता हूं, रेट बढ़ाया मैंने, तो रेट बढ़ाने पर क्या हो गया, ये रेट बढ़ाया तो क्वांटिटी भी बढ़ गया, रेट घटाऊंगा तो वो भी घट जाएगा, ठीक है ना। तो इतना बड़ा कोई इशू नहीं। तो मैंने बता ही दिया था पहले ही कि रेट में और जो मांग में तो कौन सा संबंध है आपका, उल्टा संबंध यानी ऋणात्मक। और रेट में विनिमय दर यानी, ठीक है, रेट में और विदेशी विनिमय की जो पूर्ति है उसमें कौन सा संबंध है आपका, धनात्मक संबंध। अब इसको कम करूंगा तो ये भी कम हो जाएगा पीछे को, ठीक है। ये दो डायग्राम बेसिक से आपको मांग और पूर्ति के मैंने बना दिए, ठीक है ना। फटाफट से बनाइए अभी साथ साथ में। अब इसको देखिए कर्व को आगे, ठीक है ना। अब मैं यहाँ पे संतुलन वाला बना रहा हूँ, कौन सा बना रहा हूँ, संतुलन वाला बना रहा हूँ। देख लेना मैंने क्या करा, वाई एक्स, अगर मैंने पिछले डायग्राम में वाई एक्स नहीं लिखे है ढंग से तो देख लेना, ठीक है, वाई एक्स लिख लेना। जीरो आ गया यहाँ पे, विदेशी करेंसी की मांग तथा पूर्ति अब एक साथ बना रहा हूं मैं, ठीक है ना। और ये विनिमय दर, पहले वाले मांग था, दूसरे में पूर्ति, अब एक साथ आ गया, ठीक है ना। तो सेम वही कर्व, डिमांड कर्व मैं आपके लिए खींच देता हूँ। ये डिमांड कर्व है मेरा डी डी, सपोज करो ये सप्लाई कर्व है एस एस, ठीक है ना। यहाँ पे इन दोनों ने इंटरसेक्ट किया, एक दूसरे को काटा यहाँ पे, ठीक है ना। इसको मैं क्या बोल देता हूँ, <coughs> इसको मैं इक्विलिब्रियम पॉइंट, यानी ये संतुलन दर जो होती है ना वो यही होती है। ये वो दर होती है जहां पे डिमांड और सप्लाई, ठीक है ना, विदेशी करेंसी की जो मांग और पूर्ति है दोनों बराबर होते हैं, ठीक है। इसको आप मिला सकते हैं इस तरह से, ये हमारा क्यू हो गया और ये हमारा आर हो गया। तो ये हमारा यहाँ पे विदेशी जो करेंसी है उसकी मांग और पूर्ति आपस में बराबर हो गई। ये जो जो दर निकल के आती है इसको संतुलन दर कहते हैं। और ये जो संतुलन, ये संतुलन क्या है, मात्रा हो गई तरीके से। तो ये संतुलन दर है, ये वो दर है जिस दर पर विदेशी जो करेंसी उसकी मांग तथा पूर्ति कर रहे हैं वो ये दर ये निकल के आ गई। ये वो स्थिति है जहां पर दोनों बराबर है और ये उनकी क्या होगी, संतुलन क्वांटिटी हो गई। समझ में आ गया तक? इस तरह बस क्रॉस लगाया कर दिया खत्म, ठीक है ना। अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, देखो नॉर्मली मैंने कहा दर और मांग में ऋणात्मक संबंध, और दर और विदेशी विनिमय, जो विदेशी जो विनिमय दर है उसने विनिमय दर और किसमें बोला मैंने, विनिमय दर और विदेशी करेंसी की पूर्ति, उसमें कौन सा संबंध बताया मैंने, धनात्मक, ये तो बोला था ना। बट जब संतुलन की अवस्था होती है, देखो ये जो कॉन्सेप्ट मैं समझा रहा हूँ ना, ग्यारहवीं क्लास में बच्चे ना वो मार्केट इक्विलिब्रियम करके चैप्टर था ना, बाजार संतुलन करके, उसमें पढ़ लेते हैं लगभग सब चीजें, ठीक है। वही चीज यहाँ पे भी है। अब जब संतुलन की अवस्था होती है, संतुलन की अवस्था, तो संतुलन की अवस्था वाले केस में याद रखना जो आपका मांग और जो पूर्ति में जो नियम लग रहा था ना वो अप्लाई नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ, समझना इस चीज को, ठीक है। मैंने अगर ये पिछली वीडियोस में नहीं समझाया तो उसको समझ लीजिए। और फिर कर्व बनाने इसके बाद चार मेन वाले, ठीक है, बस खत्म हो जाएगी वीडियो फिर, क्योंकि अभी भी ना वो वायदा बाजार ये सब तो आ नहीं रहा है, तो मैं अभी भी वो पोर्शन छोड़ रखा मैंने वो, ठीक है ना। चलो, तो संतुलन की अवस्था में याद रखना जो विनिमय दर होगी, विनिमय दर होगी, ठीक है, तथा विनिमय दर तथा मांग के बीच, यानी कौन सी मांग हुई, विदेशी विनिमय की जो मांग होती है, मांग के बीच आपको कौन सा संबंध दिखेगा यहाँ पे, धनात्मक। कौन सा संबंध दिखेगा, धनात्मक संबंध दिखेगा, धनात्मक संबंध।
और विनिमय दर और विदेशी विनिमय की जो हमने बताया था क्या, पूर्ति के बीच, विदेशी विनिमय की या करेंसी की पूर्ति के बीच यहां पे आपका कौन सा संबंध दिखेगा, ऋणात्मक, ऋणात्मक संबंध। इसका मतलब क्या हुआ, अगर नॉर्मल खाली single simple simple demand demand बोलेगा भाई तो वो वाला रूल लगेगा। कौन सा रूल, जहां पे उसने बोला कि दर बढ़ेगा तो मांग कम होगी, दर कम होगा तो मांग बढ़ेगा, नहीं ऋणात्मक संबंध वाला। पूर्ति बोलेगा सिंपल तो धनात्मक संबंध वाला लगेगा। बट जब संतुलन की अवस्था जहां पे डिमांड सप्लाई एक साथ आ जाएगी उस जगह पर याद रखना वो लॉ काम नहीं करेंगे, यानी जहां पे ऋणात्मक था वहां धनात्मक हो जाएगा, जहां धनात्मक था वहां ऋणात्मक हो जाएगा। तो जिसमें मांग और उसके बीच में क्या था पहले <coughs> ऋणात्मक, अब धनात्मक हो गया, अब धनात्मक दिखेगा आपको। और जहां पे क्या था ऋणात्मक, धनात्मक था वहां ऋणात्मक हो जाएगा। बात को समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं मैं, ठीक है ना। इस चीज को याद रखना, इसको फटाफट से नोट डाउन करो और डायग्राम देख के खत्म करते हैं इसे। दो ध्यान से देखिए अब इसको। पहला केस, केस नंबर वन, चार केस पढ़ना हमें। <clears throat> पहला केस में कह रहा है विदेशी करेंसी, सपोज करो कोई भी करेंसी आपको लेनी है तो आपको यूएस डॉलर समझा देते हैं ना, जैसे बुक में समझाया गया है। तो यूएस डॉलर की मांग में वृद्धि, अब ध्यान से देखिए मांग में वृद्धि हो रही है, किसकी वृद्धि हो रही है भाई, यूएस डॉलर की। अगर यूएस डॉलर की डिमांड बढ़ेगी, प्रैक्टिकली सोचो उसकी डिमांड बढ़ेगी तो भाई साहब वो और महंगा हो जाएगा, वो और महंगा हो जाएगा और इंडियन करेंसी डाउन होती डाउन होती चली जाएगी। क्लियर हो गया। तो वही यहाँ पे कह रहा है कि विदेशी जो विनिमय उसकी मांग में वृद्धि, इसका मतलब ये क्या का प्रभाव, इसका मतलब घरेलू मुद्रा का क्या हो रहा है, मूल्यह्रास, मतलब वो उसमें घट रहा है वो। तो जब विदेशी मुद्रा की मांग में वृद्धि होगी तो उसके रेट बढ़ जाएंगे और हमारे रेट क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। घरेलू मुद्रा मतलब हमारे घर की मुद्रा इंडिया, ठीक है ना, इंडिया की, तो उसे मूल्यह्रास पता चला आप अपने घर के अंदर ढूंढने लग जाओ, है ना। तो यहाँ पे देखिए, मान लीजिए सपोज करो पहले एक यूएस डॉलर पिचहत्तर रुपए में आ जाता था, अब एक यूएस डॉलर के लिए मान लो आपको अस्सी रुपए देने पड़ रहे हैं एक यूएस डॉलर के, तो इसका मतलब ये नहीं, देखो Foreign Exchange Rate बढ़ रहा है, <coughs> Foreign Exchange Rate विनिमय दर बढ़ रहा है, बट इसका मतलब ये हुआ अगर जब भी विनिमय दर बढ़ता है ना, इस तरह से बढ़ रहा है, तो समझ लो आपकी करेंसी गिर रही है, क्योंकि आप पहले पिचहत्तर रुपए में एक डॉलर प्राप्त कर लेते थे, आज आपको अस्सी रुपए ज्यादा देने पड़ रहे हैं एक डॉलर के लिए। इसका मतलब आपकी मुद्रा कमजोर हो गई है और डॉलर मजबूत हो रहा है, इसलिए तो, <coughs> इसलिए तो आपको ज्यादा से ज्यादा पैसे चुकाने पड़ रहे हैं उस डॉलर को एक खरीदने के लिए। समझ में आया ना। तो जब भी इस तरह से लिखा रहता है बच्चे सोचते हैं अच्छा अच्छा नहीं बुरा है, आपको एक यूएस डॉलर के ज्यादा देने पड़ रहे हैं। समझ में आ गया। तो डायग्राम कैसे बनेगा ध्यान से देखिए, इसका किसके अकॉर्डिंग बनाना है, घरेलू के अंतर्गत या वो बाहर के अंदर, वो डॉलर के अकॉर्डिंग बनाना है, तो डॉलर के अकॉर्डिंग बनाना हमें से, ठीक है ना। देखिए कैसे बनेगा। सबसे पहले तो ये आपका डिमांड कर्व डीडी, है ना, ये आपका सप्लाई कर्व एसएस, जहां पे कट किया उसको मैंने इक्विलिब्रियम पॉइंट बोल दिया, यानी संतुलन की अवस्था हो गई है, ठीक है ना। यहां से मैंने इस तरह से इसको, यहां मैंने आर बोल दिया और इसको मैंने क्या मान लिया, क्यू मान लिया। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब क्या कहा इसने, मांग बढ़ानी है भाई, मांग बढ़ानी है तो मांग बढ़ती किस तरफ है, <coughs> ध्यान से देखिए, मांग इस तरफ बढ़ेगी आगे की तरफ। देखो जैसे जैसे आगे जाएगा कर्व बढ़ेगा, पीछे की तरफ आएगा तो घटेगा। ऐसे ही सप्लाई भी आगे जाएगी बढ़ेगी, पीछे आएगा तो घटेगा। समझ में आ रही है ना। तो बढ़ा के देख लीजिए, डिमांड बढ़ा के देख लेते हैं। ये बनाया मैंने, इसको मैं डी वन कर देता हूँ, ये डी वन कर देता हूँ, डी ऑलरेडी मान लिया मैंने। <coughs> तो ये यहाँ पे इस जगह पे आके कट करेगा इसको, है ना, डॉट डॉट करके जा रहा है। तो ध्यान से देखिए इससे हो क्या रहा है, इसको नीचे कर लीजिए थोड़ा, जो भी है <coughs> स्केल का यूज करना प्लीज, ठीक है ना। तो ये आ रहा है आपका, इसको Q1 बोल देते हैं और ये हमारा R1 हो गया। तो क्या देखने को मिला है, इसको E1 कर लेते हैं, नया इक्विलिब्रियम पॉइंट आ गया। ये देखने को मिल रहा है कि आपका दर भी बढ़ रही है और क्वांटिटी भी बढ़ रही है। अब एक चीज बताइए, बात को समझिए, हमने क्या पढ़ा था, जब भी इक्विलिब्रियम का केस होगा तो जब आपकी डिमांड बढ़ रही है तो दर भी बढ़ रहा होगा, क्योंकि डिमांड यानी मांग और दर में कौन सा संबंध पाया जाता है इक्विलिब्रियम वाले केस में, धनात्मक संबंध। क्योंकि नॉर्मल जो हमने केस पढ़े थे वहां तो धन, उसमें मांग और दर में ऋणात्मकता, पूर्ति वाले में धनात्मकता। पर जब इक्विलिब्रियम वाले कंडीशन आ जाती है, बच्चे सोचते गलत बन गया, गलत नहीं बना, बिल्कुल सही बना हुआ है। क्यों इक्विलिब्रियम वाले केस में जहां मांग में ऋणात्मकता यहाँ धनात्मक दिखेगा, और जहां धनात्मक था ना वहां पूर्ति वाले में यहाँ ऋणात्मक दिखेगा। देख लो बन रहा <coughs> देखो दर भी बढ़ रही है और क्वांटिटी बढ़ रही है, दर भी बढ़ रही है और डिमांड भी बढ़ रही है, धनात्मक संबंध है या नहीं है, देखा प्रूव हुआ ना। तो पहला केस ये वाला, यानी ये बना हमारा घरेलू करेंसी का मूल्य ह्रास हुआ है यहाँ पे, समझ में आ गया ना। फटाफट से नोट डाउन करिए। अब आगे देखिए, <clears throat> मैंने आपको कहा था पहले डिमांड का कर्व बनाएंगे, फिर सप्लाई का कर्व बनाएंगे, फिर उनका इक्विलिब्रियम बनाएंगे, और उसके बाद चार कर्व बनने थे, जिसमें एक बना दिया, अब बनाने बस तीन और खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। चार एक कर्व बोला था मैंने, देखो फटाफट से। अगला जो क्वेश्चन है ये कह रहा है विदेशी जो मुद्रा है यानी जो आपकी जो करेंसी है डॉलर, उसकी मांग में कमी हो रही है, यानी उसकी लोग डिमांड ही नहीं कर रहे, डिमांड नहीं कर रहे मतलब लोग उसको अच्छा नहीं मान रहे, कोई ना कोई दिक्कत है वहां। तो जब उसकी मांग में कमी आएगी ना तो समझ जाओ हमारी जो करेंसी वो पावरफुल हो रही है, इससे लोग उसकी डिमांड नहीं कर रहे, बोल सकते हो ना। देखो ज्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, बिल्कुल नॉर्मल सी घिसी पिटी लैंग्वेज में आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ज्यादा डीप बताऊंगा आपको Foreign Exchange समझाने बैठ के तो बेटा दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि काफी बड़ा चैप्टर है वो। एक्चुअल में देखा जाए आपको तो सिर्फ नॉलेज दी गई है इस चैप्टर में कि ये ये ऐसे ऐसे होता है, है ना। अब ये फॉरेक्स वॉरेक्स ये सब चीजें थोड़ी ना सिखानी है आपको, आपको खाली इतना बताना है कि मांग में अगर कमी है, किसकी मांग में कमी है, अगर लोग उसकी मांग नहीं कर रहे हैं। अब आप मान के चलो आपके पास यहाँ पे सब्जी वाला, उस पर टमाटर टमाटर पड़े पर कोई भी उससे खरीद नहीं रहा है, तो यार वो अपने रेट कम करेगा नहीं करेगा, इसका मतलब वो कम हो जाएगा। <coughs> इस बार वो अपने रेट कम करेगा, इसका मतलब डॉलर इस बार कम हो जाएगा, समझ में आ रहा है ना। तो मांग ही नहीं कर रहे, तो इसका मतलब हमारा जो घरेलू मुद्रा है यानी घरेलू करेंसी है उसकी मूल्य वृद्धि हो गई, यानी वो अच्छा हो गया। जैसे पहले एक यूएस डॉलर मान लो अस्सी रुपए का था, <coughs> अब उल्टा कर दिया देखो मैंने, यूएस डॉलर अस्सी रुपए का था यानी अस्सी रुपए दे करके एक डॉलर मिलता था, आज से पिचहत्तर में मिल जाता है। इसका मतलब हमारी करेंसी मजबूत हो गई, जिससे हमें कम पैसे में डॉलर मिल जाता है। बात समझ गया ना। तो ये इसका एग्जाम्पल हो गया। इसके लिए बना के देखते हैं डायग्राम कैसे बनेगा। सबसे पहले वही, ये आपका सप्लाई कर्व हो गया, ये आपका डिमांड कर्व हो गया, इतना तो आपको करना ही है। ये आपका संतुलन की अवस्था हो जाएगी, इसको नीचे टच कर लीजिए, क्यू हो गया, ये आपका आर हो गया। <clears throat> यहां तक आप बना सकते हो आराम से। अब आपको करना क्या है, मांग को कम करना है, पीछे की तरफ कर लीजिए कम, ये D1 हो गया, ये D1 हो गया, इसने यहाँ पे कट कर रहा है इसको, सप्लाई को, सप्लाई को देखना कहाँ कट कर रहा है, ठीक है ना। <clears throat> ये Q1 हो गया, पीछे की तरफ आ गया, ये R1 हो गया, ये भी नीचे की तरफ आ गया, डिमांड भी कम हो गई है, ये नया इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया E1। तो आपको देखने को क्या मिल रहा है कि डिमांड कम हुई तो रेट भी कम हो गया, क्वांटिटी भी कम हो गई, आए ना, तो समझ रहा है। तो मांग में और उसमें विनिमय दर में कौन सा संबंध दिख रहा है यहाँ पे, धनात्मक संबंध। ये कम हो रहा है तो ये भी कम हो रहा है, ये बढ़ेगा तो वो भी बढ़ेगा। नोट डाउन करिए फटाफट से। अब बस दो और कर्व बनाइए फटाफट से मेरे साथ। अब इस वाले कर्व को देखिए, ठीक है, कर्व को ध्यान से समझना है ताकि आपसे पेपर में दाईं और बाईं और कहाँ खिसक रहा हो पूछेगा तो आपको समझ में आ जाएगा। दाईं मतलब राइट हैंड होता है, बायां मतलब लेफ्ट हैंड होता है। कुछ बच्चों को ये भी नहीं पता होता है, इसलिए सुन लो ध्यान से, ठीक है ना। चलो अब ये कह रहा है विदेशी करेंसी की जो पूर्ति है उसमें वृद्धि हो गई, भाई डॉलर की सप्लाई बढ़ रही है, भाई डॉलर की सप्लाई बढ़ रही है, इसका मतलब डिमांड क्या उसकी कम। अब उसके लोग डिमांड ही नहीं कर रहे तो इसका मतलब हमारी करेंसी की डिमांड क्या है ज्यादा। सिंपल सा लॉजिक है भाई, उसकी पूर्ति ज्यादा है। जब देखो ना, मैंने दोबारा बोला, देखो मान लो यहाँ पे ना कोई बैग बेचने वाला है, समझ में आ गया। अब बैग बेचने वाला उस पर मान लो पचास बैग रखे हैं, खरीदने वाले चार आ गए मान लो, उसके पास एक बैग है पांच सौ रुपए का, हर बैग की कीमत क्या पांच सौ रुपए मान के चलते हैं। अब चार बंदे खरीदने के लिए आए, अब पचास बैग बेचने बेचारे को, तो तुम उससे बोलोगे ना भाई चार सौ लगा दे, वो लगा देगा यार, वो उसका रेट कम हो जाएगा। बट वहीं पे उल्टा हो जाए मान लो, ठीक है, खरीदने वाले पचास आ जाए और है उसमें सिर्फ चार बैग, तो वैसे पांच सौ बैग ना बारह मतलब बारह सौ में बेचेगा तो भी बिक जाएगा, क्योंकि चार बैग है खाली पड़े हुए, खरीदने वाले पचास है, समझ में आ गया। तो ये रूल यहीं पे लग रहा है कि यहाँ पे पूर्ति ज्यादा है, इसका मतलब मांग कम है इसकी, है ना। तो हमारे घरेलू करेंसी की जो मुद्रा है ना, हमारी जो घरेलू करेंसी है उसकी मूल्य वृद्धि हो रही है, ठीक है ना। तो हमारी डिमांड बढ़ेगी, इसकी डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। <clears throat> तो वही केस रहेगा। इसका मतलब यूएस डॉलर के लिए हम पहले क्या अस्सी रुपए देते थे, आजकल क्या उसकी डिमांड है नहीं, इसकी तो पूर्ति बढ़ी हुई है, सप्लाई बढ़ रही है खाली, तो हम उसके लिए क्या कम पैसा देंगे उसको, ठीक है ना। तो हमारी करेंसी मजबूत है इस वाले केस में भी। तो क्या करेंगे, सबसे पहले <clears throat> संतुलन की अवस्था निकाल लेते हैं, ठीक है। ये आपको भी आता है, फटाफट से आप भी बना लीजिए इतना तो।
एस एस, ये ई, ये आर, ये क्यू, <clears throat> यहाँ तक हो गया। अब करना क्या है, पूर्ति बढ़ानी घटानी है, पूर्ति बढ़ानी है, वृद्धि करनी है। भाई बढ़ेगा इस तरफ ही ना, तो इस बार पूर्ति बढ़ा लो, एस वन और एस वन, ठीक है ना। इसने कट किया डिमांड को यहाँ पे, ये ई वन हो गया, बाहर की तरफ आ गया कर्व, ठीक है ना। इसको मिला लेते नीचे, क्यू वन आर वन। तो ध्यान से देखिए हो क्या रहा है, पूर्ति बढ़ रही है और रेट क्या है, घट रहा है। कौन सा संबंध है, ऋणात्मक संबंध। देखो इक्विलिब्रियम में ऋणात्मक आ गया ना, जबकि होता क्या था उसमें धनात्मक होता था। तो ये आपको क्लियर होते जाएंगे बच्चे, फटाफट से बना लीजिए इसको भी। <coughs> इतना कुछ कठिन नहीं है अब इसका बनाना। एक लास्ट कर्व रह गया, अब इसको देखिए, अब लास्ट कर्व अपना, इसमें क्या कह रहा है, जो विदेशी है करेंसी यूएस डॉलर, उसकी पूर्ति में कमी, तो पूर्ति कम है, सप्लाई कम है, इसका मतलब डिमांड ज्यादा है, लोग मांग ज्यादा कर रहे हैं, इसका मतलब उसका रेट ज्यादा होंगे, तो हमारे रेट क्या होंगे, कम होंगे, तो हमारी करेंसी का मूल्य ह्रास हो गया। इसका मतलब अब पहले हम पिचहत्तर रुपए में एक डॉलर ले लेते थे, अब हमें ज्यादा देने पड़ेंगे क्योंकि हमारी करेंसी का मूल्य ह्रास हो गया, ठीक है ना, और डॉलर का रेट बढ़ गया। <clears throat> इसका कर्व कैसे बनेगा, ठीक है। अगर आपको ये डायग्राम समझ में आ गए हैं, जितने भी कर्व है, जिस जिस बच्चे की क्वेरी थी इन कर्वों में, क्योंकि मेरे पास पहले भी मैसेज आए थे इसको बनाने के, ठीक है ना, बट उस वक्त मेरे को टाइम नहीं मिला उसको बनाने का, क्योंकि मैं स्टैट की वीडियोस बना रहा था बच्चे आपको लिए, ठीक है ना, जो इलेवंथ क्लास के बच्चे हैं उनके लिए मैं स्टैट की वीडियोस बना रहा था कि स्टैट में काफ़ी दिक्कत थी बच्चों को, ठीक है। तो ये एस एस हो गया, ठीक है। मैं हर उस चीज़ की वीडियो बनाना चाहता हूँ और खासकर उन लैंग्वेज में, हिंदी में मैंने इसलिए चुना क्योंकि हिंदी की वीडियोज़ नहीं होती थी ऑनलाइन, बहुत कम होती थी, इसलिए हिंदी चुन ली। वरना इंग्लिश के मेरे पास नोट्स बने थे, काफ़ी आसानी से वीडियो बनी जा सकती है इंग्लिश के, ठीक है, बट नहीं बनाऊंगा उसकी मैं, उसके नोट्स मिल जाते हैं इंग्लिश के आराम से, हिंदी के नहीं मिलते, दिक्कत उसी की है। तो इसलिए मैंने स्टैट की भी हिंदी में कंप्लीट कर दी है। अगर आपके कोई दोस्त हो तो आप उनको ही बोल सकते हो कि स्टैट की वीडियोस अगर किसको लेनी है इलेवंथ क्लास की तो पूरी की पूरी अवेलेबल है विद न्यूमेरिकल्स, ठीक है ना। चलो, तो ये हमारा ध्यान से देखिए, आर हो गया, क्यू हो गया। अब करना क्या है, इस बार हमें पूर्ति में कमी करनी है। पूर्ति का है हमारा, पूर्ति ये रहा, इस तरफ तो बढ़ता है, देखो ये बढ़ रहा है इधर की तरफ, वन टू थ्री फोर जैसे होता है ना, जीरो वन टू थ्री फोर, तो इधर तो बढ़ेगा, पीछे की तरफ लेके जाओ उसको, तो पूर्ति को कमी कर, कम कर देते हैं, एस वन और एस वन, ठीक है ना, एस वन। अब ये कहाँ कट किया इसने, यहाँ पे कट किया, ये हमारा आर वन हो गया, ये आर है, ठीक है ना, अरे यार, ठीक है, ये आर वन हो गया, सपोज करो ये Q1 हो गया, तो क्या देखने को मिल रहा है, आपने सप्लाई कम करी है ना, सप्लाई आपने कम करी तो सप्लाई कम होने पर रेट क्या हो गया, बढ़ गया इस बार, ठीक है ना, और क्वांटिटी भी आपके पीछे आ जाएगी। ये नया इक्विलिब्रियम पॉइंट आ जाएगा E1, क्या आ जाएगा, E1 आ जाएगा। अगर मैंने पिछले वाले में E1 ना लिखा हो तो लिख देना, ठीक है ना, E1 आ जाएगा। तो एक कर्व थे आपके सारे खत्म होते हैं। अभी भी मैं फॉरवर्ड मार्केट यानी जो वायदा बाजार, जो चालू बाजार एंड ऑल होता है, मैं ये नहीं करा रहा हूँ आपको अभी, ठीक है ना, क्योंकि वो कोर्स का पार्ट नहीं है जहां तक मुझे पता है, ठीक है ना। तो फटाफट से नोट डाउन कर लीजिए। होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी जो आपका पोर्शन रह गया था, ठीक है। जिस जिसको समझ में आ गया प्लीज कमेंट बॉक्स में येस लिख देना कि हम आपको समझ में आ चुका है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर आ, कुछ नई वीडियोस में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।